दोस्तों, आज मैं फिर आपके लिए एक और नई नाश्ता recipe लेके आया हूँ, जिसे आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको हमेशा आसान तरीके बताता रहता हूँ, जिससे आप कम समय में नाश्ता रेडी कर सकते हैं और इसे छोटी मोटी भूख के लिए या चाय के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को तो काफ़ी पसंद आता है। मैं ऐसे नाश्ता recipe लेके आता हूँ जो बच्चे तो बच्चे बड़ों को भी काफ़ी पसंद आता है और बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है। इसमें हम डालेंगे हरी वाली मिर्च, दो बड़े टमाटर और इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे भर कर हरा धनिया। दोस्तों, आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जो आप सब्जियाँ खाना चाहते हो, आप इसमें गाजर भी डाल सकते हो या शिमला मिर्च भी डाल सकते हो, जो आपका मन करे वो आप इसे डाल दीजिए और इसकी एक चटनी बना लीजिए। इसके बाद में हम इन उसी मिक्सर ग्राइंडर में हम लेंगे थोड़ा सा पोहा हमने लिया है और पोहा को भी थोड़ा हल्का दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे। ये बाद में हमारे जो नाश्ता बनकर रेडी होगा उसके सैलरी में काम आएगा। इसके बाद में हमने पहले से आलू उबाल के रखे थे, तो पहले से आलू उबाल के रखने के बाद में हम इसमें डालेंगे एक कटोरी भरकर चावल का आटा। तो हमने यहाँ पर चावल आटा ले लिया। इसके बाद में दो बड़े चम्मच इसमें डालेंगे मैदा। दोस्तों, मैदा आप स्किप भी कर सकते हो या इसके बिना भी हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। अगर आपके पास उपलब्ध है तो आप ज़रूर से ज़रूर डालिए। अब इसके बाद में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जो मसाले आप इसमें डालना चाहते हो वो डाल सकते हो। आप यहाँ पर चाट मसाला का भी यूज कर सकते हो और अगर आपको खट्टा खाना पसंद है तो आप इसमें नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके बाद में स्वाद अनुसार नमक डालिए और जो हमने चटनी बनाकर रेडी की थी धनिया टमाटर की, वो वाली चटनी इसमें डाल दीजिए। अब थोड़ा सा पानी डालिए और इसे एक टाइट डो बनाकर रेडी कर लीजिए। आपको रो जब हम रोटी बनाते हैं उसका आटा गूंथते हैं ना, उससे उसके समान ही आपको आटा इसका गूँथ कर रेडी कर लेना है। दोस्तों, यहाँ पर रेडी करने के बाद में आपको जब रेडी हो जाए हमारा आटा, तो इसके बाद में हम इसको जो भी शेप आप देना चाहते हो वो वाली शेप आप इसे दे सकते हैं। जैसी आपकी इच्छा है, जैसी आप देना चाहते हो वैसे दे सकते हो। तो हमने ये वाली शेप दी है। इसी प्रकार हम सारा नाश्ता रेडी कर लेंगे। अब इस प्रोसेस में हमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट का वक्त लगा है। अगर आलू पहले से उबले हुए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार मिनट का वक्त लगेगा। तो हमारा नाश्ता बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसके बाद में हमने मैदा की जो एक स्लरी बनाकर रेडी की थी और जो हमारा पोहा था जो मिक्सर ग्राइंडर में पीसने के बाद में उसमें थोड़ा साबुत पोहा और डाल दीजिए। इससे हमारे नाश्ता का लुकिंग भी अच्छा आएगा और खाने में भी अच्छा रहेगा। अब एक एक नाश्ता उठाइए और मैदा की जो स्लरी बनाई थी उसमें डिप कीजिए और इसके बाद में आप इसको पोहे पर लगा दीजिए। जो पोहा हमारा इसके बाद में लगेगा तो यह अच्छी तरह से चिपक जाएगा। और ये जो आपको ट्रिक बताना चाहता हूँ, ये जब आप पोहा इस पर लगाएँगे ना तो हल्के हाथ से इसे प्रेस कर देना, मतलब थोड़ा थोड़ा दबा देना, उससे हमारा पोहा जो तेल में बिल्कुल भी नहीं छूट के छूट के गिरेगा और बिखरेगा नहीं। तो इस प्रकार से आप हाथ से हल्का हल्का प्रेस कीजिए। इसके बाद में हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है। तो इसी प्रकार से हम सारा नाश्ता जो हमने बनाकर रेडी किया था उसको इसी प्रकार से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर सारा मसाला नाश्ता रेडी कर लिया है। अब आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइबर कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। इसके बाद में एक पैन चढ़ाइए गैस पर और तेल बिल्कुल हाई फ्लेम पर गर्म करना है। हाई फ्लेम पर ही इनको सेकना है, क्योंकि हमारा जो ये अगर आप समझो कि लो मीडियम फ्लेम पर इसको सेकोगे तो हमारा ना ये जो ऊपर पोहा पोहा लगा है ना हमारा वो बिखर भी सकते हैं। तो पहले सबसे पहले गैस को हाई फ्लेम पर आपको रखना है और उसके बाद में आप लो मीडियम कर दीजिए और इनको दो से तीन मिनट का वक्त लगेगा सेकने में। जब ये बबल से कम दिखाई देना तब आप नाश्ता डालो, बबल्स दिखाई देंगे और जब कम पड़ने लगे तो इसको दूसरी साइड पलट दीजिए, समझ जाएगी ये एक साइड से पक चुका है। अब इसके बाद में उलट पुलट के इनको अच्छी तरह से सेक लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जब आप लो मीडियम फ्लेम पर सेकते हो तो कभी-कभी क्या होता है कि जो हम नाश्ता बनाते हैं उसमें थोड़ा सा तेल भर जाता है। वैसे हमने यहाँ पर चावल का आटा डाला था तो तेल भरने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद में हमारा नाश्ता बिल्कुल सीख कर रेडी हो चुका है। देखिए आपके सामने कितना परफेक्ट तरीके से हमारा जो पोहा है बिल्कुल चिपका हुआ है, बिल्कुल तेल में नहीं बिखरा। और इसके बाद में हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है, उम्मीद तो यही करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक तो ज़रूर से ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। मैं आपके लिए ऐसी नाश्ता recipe लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।